जय हिंद साथियों, नमस्कार। ट्रिपल सी की इस क्लास में आज खेलेंगे 2020, अर्थात आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं ट्रिपल सी एग्जाम के लिए 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। यह सभी प्रश्न ट्रिपल सी की पिछली परीक्षाओं पर आधारित हैं और आगामी परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हर क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन करके आपको समझाऊंगा ताकि एक क्वेश्चन के साथ साथ कई सारे प्रश्न आपके तैयार हो जाएं। इसीलिए साथ में एक नोटबुक और पेन जरूर रखिए। अगर आपकी ट्रिपल सी की तैयारी बिल्कुल भी नहीं है तो एक कंप्लीटली वीडियो ट्रिपल सी 1100 प्रश्नों की महामैराथन क्लास आप जरूर देखिएगा, क्योंकि वह एक वीडियो आपके लिए पर्याप्त होगा अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप करना चाहते हैं। साथ ही साथ वीडियो के नीचे 2000 क्वेश्चंस की पीडीएफ की लिंक दी है, जिसे मैंने अपडेट कर दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए खेलते हैं आप और हम आज की ये 2020। दोस्तों पहला प्रश्न आपका, libre office का न्यू वर्जन कब लॉन्च किया गया? libre office क्या है आपका? एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है जिसमें टाइम टू टाइम अपडेटिंग होती रहती है। इसके पहले सितंबर में अपडेट किया गया था, लेकिन फिर से libre office का न्यू वर्जन लॉन्च कर दिया गया है। तो यहां पर libre office का न्यू वर्जन कब लॉन्च किया गया बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, 3 फरवरी 2021 को अभी हाल ही में libre office का नया वर्जन लॉन्च किया गया है। इसके पहले 3 सितंबर 2020 को libre office का वर्जन जो अपडेट किया गया था, लेकिन अब लेटेस्ट वाला 3 फरवरी 2021 को हो गया है। नोट कर लीजिएगा, जिनके पास पुरानी पीडीएफ होगी, पुरानी ई बुक होगी, वहां पर 3 सितंबर 2020 होगा, लेकिन आप नोट कर लीजिएगा 2021 हो गया और इसे मैंने वहां पर अपडेट भी कर दिया है। अब देखते हैं next question, Which of the following terms is not one of the five basic part of a robot? निम्न में से ऐसा कौन सा टर्म है जो रोबोट के 5 बेसिक पार्ट में सम्मिलित नहीं है? अब यहां से एक क्वेश्चन आपका और तैयार हो जाएगा कि रोबोट के कितने बेसिक पार्ट होते हैं, तो 5 बेसिक पार्ट होते हैं। इसमें से जो आपका पेरिफेरल टूल्स है ये रोबोट के 5 बेसिक पार्ट में नहीं आता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट पेरिफेरल टूल्स। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस शॉर्टकट की को ऑटो टेक्स्ट के लिए उपयोग करते हैं? मीन्स किस शॉर्टकट की का उपयोग करके हम ऑटो टेक्स्ट फंक्शन का उपयोग कर सकते हैं। आइए हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं libre office राइटर और विद प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं कि कैसे आप ऑटो टेक्स्ट को अपने libre office में उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए राइटर ओपन है, यहाँ पर जब आप जाएंगे टूल्स मेनू में तो यहाँ पर मिलेगा ऑटो टेक्स्ट का ऑप्शन। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। स्पेलिंग के लिए शॉर्टकट की ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछी जाती है। एफ सेवन होती है ऑटोमेटिक स्पेल चेकिंग की, शिफ्ट प्लस एफ सेवन, ऐसे ही सीजर्स की कंट्रोल प्लस एफ सेवन और ऑटो टेक्स्ट की होती है कंट्रोल प्लस एफ थ्री। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर हमारा जो क्वेश्चन था कि ऑटो टेक्स्ट की शॉर्टकट की, तो कंट्रोल प्लस एफ थ्री होगा, ऑप्शन सेकंड इज राइट। अब नेक्स्ट, अगर आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में एक नया प्रिंटर जोड़ना चाहते हैं तो उसके लिए किसका उपयोग करेंगे? मीन्स कंप्यूटर में एक नया प्रिंटर आपको ऐड करना है, मीन्स न्यू प्रिंटर अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो उसके लिए किसका उपयोग करेंगे? तो इसका राइट आंसर होगा कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल के माध्यम से हम अपने कंप्यूटर में नए प्रिंटर को इंस्टॉल भी कर सकते हैं और जो पुराना प्रिंटर है उसे अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। मीन्स कंप्यूटर के अंतर्गत जितने भी प्रोग्राम्स हैं, जितने भी फीचर्स हैं, उन सभी को कंट्रोल पैनल के द्वारा हम मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कमांड डायरेक्टरी और सब डायरेक्टरी क्रिएट करने का काम करता है? ट्रिपल सी एग्जाम में लाइनक्स और यूनिक्स के कमांड से संबंधित काफी सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहां पर जो एमडी कमांड है और mkdir है, ये दोनों कमांड डायरेक्टरी और सब डायरेक्टरी को क्रिएट करने के लिए उपयोग में लाई जाती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option fourth A and B दोनों। अब नेक्स्ट, विंडोज 10 में एक निजी सहायक के रूप में कौन काम करता है? ट्रिपल सी के प्रीवियस एग्जाम में विंडोज 10 से काफी सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो विंडोज 10 में एक निजी सहायक के रूप में कॉर्टना वर्क करता है, ऑप्शन थर्ड इज राइट। ये क्या है आपका? एक वर्चुअल वॉइस असिस्टेंट होता है। ठीक है, अब next, Libre Office Writer document में सामान्यतः मार्जिन क्या होता है? मीन्स राइटर के अंतर्गत डॉक्यूमेंट में सामान्य मार्जिन कितनी होगी? 2.0, 2.2, 1.5, 1.0 सेंटीमीटर। तो इसका राइट आंसर होगा 1.0 सेंटीमीटर। अब नेक्स्ट, पहला वेब ब्राउजर कब बना था? पहले वेब ब्राउजर में काफी कंफ्यूजन मुझे लग रही है। देखिए, जब इंटरनेट मैंने पढ़ाया था, अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप उस क्लास को अटेंड कर लीजिए, चैनल को विजिट कीजिए, triple C complete course in Hindi की प्लेलिस्ट बनी हुई है, चैप्टर 6 आप अच्छे से देख लीजिए। पहला वेब ब्राउजर भैया डब्ल्यू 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 को माना जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। विश्व का पहला वेब ब्राउजर डब्ल्यू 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 है। लेकिन क्वेश्चन अगर ये पूछता है कि पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर कौन सा है, तो मोज़ाइक है आपका पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर, जो उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में लाया गया था। ठीक है, तो पहला वेब ब्राउजर कब बना था? तो इसका जो प्रस्ताव था ये रखा गया था 1990 में, और वेब पेज आपका पहला प्रकाशित किया गया था 1991 में। तो 90 से 91 का जो दशक है, इसी समय में पहला web browser W W W launch किया गया था। नोट कर लीजिएगा। अब देखते हैं next question. Libre office Impress में जूम प्रतिशत का न्यूनतम मान कितना होता है, अर्थात libre office impress में मिनिमम जूम कितना होता है? मिनिमम जूम कितना है, मैक्सिमम जूम कितना है, ये क्वेश्चन एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो इम्प्रेस में मिनिमम जूम होता है आपका 5%। कितना? 5%। अगर यहीं पर पूछ लेता है कि मैक्सिमम जूम कितना होगा, तो मैक्सिमम आपका होता है 3000%। कितना? 3000%। अब नेक्स्ट, किसी भी सेल को एडिट करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? मींस अगर आप libre office calc में कोई सेल एडिट करना चाहते हो तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा F2। ठीक है, एडिट मोड के लिए हम F2 का उपयोग करते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पहले व्यापक रूप से इस्तेमाल किया जाने वाला वेब ब्राउजर कौन सा है? देखिए, फिर यहां पर कंफ्यूजन होगी, कई सारे क्वेश्चंस हैं जिन्हें हमें सही से समझना है और सही से पढ़ना है। अभी मैंने आपको बताया सबसे पहले कौन आया, वर्ल्ड वाइड वेब आया, लेकिन व्यापक रूप से इस्तेमाल किया गया था, मीन्स काफी बड़े पैमाने पर उपयोग किया गया मोज़ाइक, है ना। तो यहां पर पूछा है कि सबसे पहले व्यापक रूप से जो इस्तेमाल किया गया हो, तो व्यापक रूप से मोज़ाइक का उपयोग किया गया था, ना कि वर्ल्ड वाइड वेब का। तो इसे आप नोट कर लीजिएगा, पहला web browser world wide web ही है, उसके बाद ही मोज़ाइक को लॉन्च किया गया था, लेकिन व्यापक रूप से मोज़ाइक का ही उपयोग हुआ है। अब नेक्स्ट, वेब सर्च इंजन कई वेब पेजों की जानकारी किसके द्वारा स्टोर करता है? बताइए, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। तो कोई भी वेब सर्च इंजन जो होता है वो कई वेब पेज की जानकारी वेब कॉलर के द्वारा स्टोर करने का काम करता है। ऑप्शन सेकंड इज राइट। अब next, F P G A stand for, F P G A का फुल फॉर्म क्या है बताइए। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में रिपीट हुआ है। तो एफ ई जी ए का फुल फॉर्म होता है फाइल प्रोग्रामेबल गेट एरे, ठीक है, ऑप्शन थर्ड इज राइट। अब नेक्स्ट, ब्लूटूथ किसका उपयोग करता है बताइए। ब्लूटूथ निम्न में से किसका उपयोग करता है? तो ब्लूटूथ आपका फ्रीक्वेंसी होपिंग स्प्रेड स्पेक्ट्रम का उपयोग करता है। Option first is right. अब नेक्स्ट, किसी विशेष कार्य को करने के लिए दूसरी कुंजी के साथ संयोजन कुंजी में किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो किसी विशेष काम को करने के लिए हम फंक्शन की का उपयोग करते हैं, तो संयोजन कुंजी में फंक्शन की का उपयोग किया जाता है। Option first is right. Function key की संख्या कितनी है, यह क्वेश्चन भी ट्रिपल सिक्स में काफी पूछा जाता है। तो फंक्शन की आपकी टोटल कितनी होती है भैया? 12 होती हैं। एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक ये कीबोर्ड में सबसे ऊपर होती हैं और सभी का हर प्रोग्राम में अलग-अलग काम होता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नेटवर्क का उपयोग करके कॉस्ट एवं चेकर को रोकने का काम किया जाता है? तो बताइए किस नेटवर्क का उपयोग करके कॉस्ट को कम और चेकर को रोकने का काम किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड स्विच, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है बताइए, कौन इसमें से हार्डवेयर नहीं है? तो देखिए पंच कार्ड रीडर हार्डवेयर है, स्टोरेज डिवाइस है, मैग्नेटिक टेप रीडर भी आपका हार्डवेयर है, प्रिंटर भी आपका हार्डवेयर है, लेकिन असेंबलर जो है आपका, ये आपका हार्डवेयर नहीं है, ये आपका क्या है, सॉफ्टवेयर है, ये आपका एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर है। ऑप्शन फोर्थ इज राइट। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, डेटाबेस का एक हिस्सा जो केवल एक प्रकार का डाटा संग्रहित करता है उसे क्या कहते हैं? तो डेटाबेस का वह हिस्सा जो एक प्रकार के डेटा को स्टोर करने का काम करता है उसे हम फील्ड के नाम से जानते हैं। ऑप्शन थर्ड इज राइट। अब नेक्स्ट, सर्वर से प्राप्त नए संदेश को देखने के लिए मेल विंडो में किस बटन का प्रयोग करते हैं? माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक में इसका उपयोग होता है। अगर सर्वर से जो नई मेल आई है उसे देखने के लिए हम गेट मेल का उपयोग करते हैं। Option first is right. अब नेक्स्ट, वर्डप्रेस को हम क्या कह सकते हैं बताइए? तो वर्डप्रेस को हम कहते हैं content manage website. Option first is right. दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही साथ एग्जाम से पहले ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को आप जरूर देखिए और जिन्हें पीडीएफ की आवश्यकता है वह वीडियो के नीचे दी गई लिंक के द्वारा पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching my video. अगर आप इस परिवार में नए हैं तो परिवार से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।